हेलो दोस्तों मैं हूं पिका चौधरी आप सभी का सौगत करते हमारे चैनल All In For Hindi में करोना के बढ़ते मामलब को देखते हुए अगर आम जनता नियमों का पालन नहीं करें तो उन पर जुर्माना लगाया जा रहा है पर साथ ही साथ क्या ये नियम सभी पे लागू है इसी के मद्दे नजर अब करमचारी नहीं करें नियमों का पालन तो उन पर भी जुर्माना लगाया जा रहा है सिटको मनपा मंडल कार्याले के मंडल अधिकारियों को अपने स्वएं के कार्याले के करमचारियों दोरा मास्त नहीं पहनने के लिए जुर्माना लगाया गया है कोई भी करमचारी नियमों का पालन नहीं कर रहे हैं करोना की बढ़ती घटनाओं को ध्यान में रखते हुए नियमों का पालन करना अनिवारे है मनपा लापरवाही और उलंगन को लेकर पिछले चार दिनों से लोगों पर कारवाई कर दिये यह जुर्माना केवल आम जनता के लिए नहीं बलकि सरकारी अधिकारियों और करमचारियों के लिए है हम हमेशा कहते हैं कि नियमों से आगे कोई नहीं है लेकिन मनता की सीट को विभाग में इसका विपरी देखा गया यह विशे इलाके में चर्चा पनकर फैलता जा रहा है जिसने उन अधिकारियों और करमचारियों को एक अच्छा सबक दिया जो कारयाले समय के दुरण मास्क नहीं पेहनते हैं जो दरशाते ही की कारयाले में मास्क और करोना के नियम का पालिम किया जाना चाहिए सिटको डिवीजनल ओफिस के कुछ करमचारे बिना मास्क के काम करते पाए गए इन करमचारियों के खिलाफ दंडात्मक कारवाई की गए इसे सहायक आयुक्त और संभागी अधिकारी डॉक्टर मयूर पार्टिल ने समधित तीन करमचारियों के खिला दंडात्मक कारवाई की और प्रत्यक पर तीन हज़ार उपय के जुमाना लगया ये पहली बार है जब अधिकारियों ने अपने करमचारियों को दंडित किया की गई है अब देखते की आम जनता के बाद मनपा के अधिकारियों को करमचारियों को हरजाना भूगतना पड़ा है लेकिन क्या इस लिस्ट में स्रीफ मिडल क्लास या फिर आम जनता ही आएंगे या अगर उच्छ वर्ग के लोग भी गलतिया करते हैं तो उन्हें भी भार इससों तक शेर करना ना भूले और भी से जान करें परेविए देखने के लिए हमारे चैनल ओल इन वह हिंदी को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नई लिगे के सूशना आप तक पहुंसती रहें